हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आपका स्वागत है Sarkari Job News में। सबसे पहले इस Current Affairs वीडियो में देखते हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, क्वेश्चंस क्या क्या हैं। तो दुनिया का सबसे गहरा ब्लू होल, उसका नाम क्या है, जो कि चेतुमल की खाड़ी में स्थित है। वो चेतुमल की खाड़ी किस देश में स्थित है ये भी जानेंगे, और क्या होता है ब्लू होल जिसकी चर्चा बहुत ज़्यादा है। चीन के बाद भारत के किस पड़ोसी देश की जनसंख्या वृद्धि कम हो रही है और काफ़ी चिंता जताई जा रही है वहाँ पर। भारत ने यूनाइटेड नेशंस जो उसका आतंकवाद निरोधक ट्रस्ट फंड है उसमें कितनी रकम का योगदान दिया है, फंड दिया है भारत ने कितना। किस पूर्वोत्तर राज्य ने स्कूल ऑन व्हील सुविधा शुरू की है। पनामा के नए राष्ट्रपति कौन चुने गए हैं, पनामा के बारे में डिटेल बात करेंगे, मैप के ज़रिए समझाएंगे आपको, और भी कई टॉपिक है, क्वेश्चन है, सब पर चर्चा करेंगे। तो शुरू करते हैं। उससे पहले आपको इन्फॉर्म कर दूं कि RPF SI और Constable का बैच चल रहा है शानदार ढंग से। विशेषज्ञ टीचर जो हैं वो आप सबको पढ़ा रहे हैं। तो जिन लोगों ने आ, वो कोर्स नहीं लिया है और तैयारी कर रहे हैं तो ज़रूर देखिए Sarkari Job News के ऐप पर। और अगर आपके जानने वाले कोई लेना चाहते हैं, बहुत मामूली सा प्राइस है 300, वो बढ़ने वाला है अब जल्द ही। टोटल प्राइस वैसे एक हज़ार रुपये का है, लेकिन काफ़ी छूट दी जा रही है कोर्स में। ओके, तो देखिए ज़रूर Sarkari Job News के ऐप पर, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। तो चलिए सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज का वो लेते हैं। दुनिया का सबसे गहरा ब्लू होल, ब्लू होल किसको कहते हैं? समुद्र की तलहटी में पाया जाने वाला गहरा गड्ढा, तो वह कहाँ पर ढूंढा गया है? आंसर होगा चेतुमल की खाड़ी मैक्सिको में। ठीक है, चेतुमल खाड़ी मैक्सिको। और ये न्यूज़ देख रहे हैं आप। और अगला जो क्वेश्चन लेते हैं फिर डिटेल बात करेंगे। कुछ इस तरह का होते हैं, वो जो होल होता है, ब्लू होल होता है, इस तरह का गड्ढा होता है। तो क्या होता है और दूसरे क्वेश्चन के ज़रिए बात करते हैं। क्वेश्चन होगा दुनिया का सबसे गहरा ब्लू होल जो कि समुद्र की तलहटी में पाया जाने वाला गहरा गड्ढा होता है, तो उसका नाम बताएं जो मैक्सिको में चेतुमल खाड़ी में स्थित है। क्या नाम है उसका? आज उसका तामजा ब्लू होल। क्या है? तामजा ब्लू होल। ठीक है, तामजा ब्लू होल कहेंगे इसको। तो मैक्सिको में दुनिया का ये सबसे गहरा ब्लू होल मिला है और ये मैक्सिको के युकाटन जो प्रायद्वीप है वहाँ पर ये चेतुमल की खाड़ी में है। तामजा ब्लू होल इसको हम लोग कहेंगे। तो एक बार मैप के ज़रिए देख लेते हैं, फिर समझेंगे कि वो कहाँ पर है, चेतुमल की जो खाड़ी है वो कहाँ पर है, क्या स्थिति है। तो चलते हैं मैप के ज़रिए। ये रहा अपना प्यारा भारत और मैक्सिको कहाँ है? मैक्सिको है उत्तरी अमेरिका जो महाद्वीप है वहाँ पर, कॉन्टिनेंट में। तो इधर का उत्तरी अमेरिका हो गया और इधर दक्षिणी अमेरिका हो गया इस तरफ, और ये रहा मैक्सिको। ठीक है, इसकी राजधानी क्या है? मैक्सिको सिटी है। राष्ट्रपति हैं यहाँ के एंड्रेस मैनुअल।
एंड्रेस मैनुअल लोपेज ओब्रेडोर, ठीक है। यहाँ की मुद्रा है मैक्सिकन पेसो। जनसंख्या लगभग लगभग तेरह करोड़ के आसपास है। आ, इसका पड़ोसी देश की बात करेंगे तो इधर यूएसए हो गया, अमेरिका हो गया, इधर ग्वाटेमाला हो गया, और ये वाला जो छोटा सा हिस्सा देख रहे हैं ये है बेलीज, ठीक है। समुद्र और महासागर की बात करेंगे तो इधर गल्फ ऑफ मैक्सिको हो गया, इस तरफ क्या है, इस तरफ है नॉर्थ पैसिफिक ओशन, ओके। और यहीं पर इस जगह पर यहाँ पर वो ब्लू होल मिला है, ठीक है। आ, कितनी गहराई है इसकी, अभी तो वैज्ञानिक पूरी गहराई नहीं नाप पाए हैं, लेकिन जो शुरुआती कैलकुलेशन है, गणना है, उसके मुताबिक ये 1380 फीट यानी 420 मीटर ये गहरा बताया जा रहा है। समुद्र के नीचे की सतह पर वो गड्ढा है। अब वैज्ञानिकों ने इसकी गहराई को मापने के लिए कंडक्टिविटी, टेम्परेचर, डेप्थ प्रोफाइल, इन सब टेक्निक का इस्तेमाल किया है और इससे समुद्र के नीचे की सतह के रियल टाइम डेटा मिल जाता है और इससे पता चलता है कि दुनिया का सबसे जो गहरा ब्लू होल है वो यही है, ठीक है। अभी तक हालांकि इसकी तलहटी पर कोई गोताखोर या सबमरीन भेजा नहीं जा सका है, चुनौतीपूर्ण स्थिति है उसकी वजह से। आगे और बताएंगे हम आपको कि ब्लू होल आखिर बनता कैसे है, होता कैसे है। आ, होता ही है कि ब्लू होल में बहुत सारे छेद होते हैं छोटे-छोटे, और वो पानी के नीचे होते हैं। तो क्या होता है कि जो सबमर्सिबल है, आ, उसको कहिए आप पनडुब्बी कहिए, तो उसको उसके लिए जाना थोड़ा मुश्किल होता है। एक और कन्फ्यूजन आपके मन में हो सकता है कि जो ब्लू होल हम कह रहे हैं और उसकी जो गहराई है वो तेरह हज़ार समथिंग फीट हम बता रहे हैं आपको, तो मरियाना ट्रंच भी तो है, वो तो छत्तीस हज़ार फीट नीचे है, तो वो क्या है? देखिए वो फ़र्क है उसमें और इसमें अंतर है। मरियाना ट्रंच भी ले चलते हैं आपको, ठीक है। ये मैक्सिको है और अब हम लोग चलते हैं मरियाना ट्रंच की ओर, ओके। तो वो प्रशांत महासागर में स्थित है, इस तरफ है मरियाना ट्रंच यहाँ पर, ओके। आ, लोकेशन के व्यू से मैं आपको समझा दूँ, इधर चाइना हो गया, इस तरफ यहाँ पर भारत हो गया, ये फिलीपींस हो गया, इधर इंडोनेशिया हो गया, इस तरफ नीचे की ओर जो है ऑस्ट्रेलिया हो गया, तो ये सब है। यहाँ पर मरियाना ट्रंच है जो कि लगभग छत्तीस हज़ार फीट गहरा प्रशांत महासागर में स्थित है। समुद्र का ये सबसे गहरा भाग है, लेकिन ये ब्लू होल नहीं है, ये यहाँ पर है इस तरीके से, लेकिन ये ब्लू होल नहीं है, ठीक है। इससे पहले कौन सा था सबसे गहरा ब्लू होल? तो इससे पहले जो माना जा रहा था वो रिकॉर्ड था दक्षिणी चीन सागर में, दक्षिण चीन सागर में मौजूद ड्रैगन होल उसका नाम था, उसको माना जा रहा था कि वो सबसे गहरा है। आ, वो अगर हम देखेंगे वो इस तरफ था यहाँ पर, ठीक है। लेकिन अब हम लोग देख रहे हैं ये मैक्सिको में आ, ये पाया गया है, चितमल की जो खाड़ी है वहाँ पर, चितमल की खाड़ी इस जगह पर स्थित है, यहाँ पर स्थित है ये।
ठीक है, अब सवाल ये होगा कि ब्लू होल होता क्या है। कुछ तो बातें आपने जान ली, थोड़ा और जानिए। कुछ मैंने यहाँ पर भी नोट करके रखा दे, दे दिया है। ब्लू होल जो है वो समुद्र की तलहटी पर पाए जाने वाले बड़े सिंक होल होते हैं या कहें खड़ी गुफाएं होती हैं। ये कार्बोनेट चट्टानों के टूटने से बनती हैं और इसमें पानी भर जाता है। कार्बोनेट चट्टानें जो होती हैं वो टूट जाती हैं और नीचे एक होल बन जाता है, गड्ढा बन जाता है और उस, उसमें उसमें पानी भर जाता है। ब्लू होल जो है समुद्र के पानी से थोड़ा सा अलग होता है, हो सकता है। इसमें आमतौर पर समुद्री जल की बजाय ताज़ा भूजल होता है, ये माना जाता है। और ये सतह पर खुले और गोलाकार होते हैं, इसकी दीवारें खड़ी होती हैं। ब्लू होल में आमतौर पर ताज़ा समुद्री या मिश्रित रसायन का प्रभाव वाला पानी होता है और इसकी अधिकांश जो गहराई होती है वो समुद्र तल से नीचे की ओर फैली हुई होती है और जलमग्न गुफा मार्ग जैसा हो सकता है। ब्लू होल में न के बराबर ऑक्सीजन होता है, बहुत कम। सूरज की रोशनी रोशनी वहाँ तक के नहीं पहुँचती नीचे की ओर, केवल ऊपरी मुंह तक ही पहुँचती है। हालांकि वैज्ञानिकों का मानना है कि ब्लू होल में भी जीवन हो सकता है, लेकिन उसके लिए अभी रिसर्च का काम चल रहा है। ओके, तो ये तो पूरा यह मुद्दा रहा ब्लू होल के बारे में। मुझे लगता है कि पूरी बात आप समझ चुके होंगे। इसका पीडीएफ भी है, वो हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में। इसको डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर लेना या फिर Sarkari Job News का जो ऐप है वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। भारत के किस दूसरे पड़ोसी देश की जनसंख्या वृद्धि लगातार कम होती जा रही है? आंसर का नेपाल। और ये न्यूज़ देख रहे हैं आप, चीन की तो नेगेटिव में चली जा रही है, लेकिन हालांकि नेपाल की पॉजिटिव में है, लेकिन वो बहुत कम है और उसकी वजह से वहाँ पर चिंता व्यक्त की जा रही है। जो आबादी है उसके ग्रोथ रेट बहुत कम होने की वजह से। उसका असर क्या होता है? असर ये होता है कि आने वाले वक्त में बुजुर्गों की आबादी बढ़ जाएगी और युवाओं की आबादी वो धीरे धीरे कम होती चली जाएगी। ठीक है, आ, इसको मैप के ज़रिए समझते हैं इस चीज़ को। तो यहाँ पर ये रहा पड़ोसी नेपाल, इसकी राजधानी क्या है? काठमांडू है। मुद्रा यहाँ की नेपाली रुपया है। प्राइम मिनिस्टर हैं यहाँ के पुष्प कमल दहल प्रचंड। राष्ट्रपति हैं रामचंद्र पौडेल। भाषा यहाँ पर नेपाली है और पड़ोसी देश चीन और भारत है। तो अभी हाल ही में पाँच मई को वहाँ का जो राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय है, यानी नेपाल का एनएसओ है, उसने इसके बारे में रिपोर्ट जारी की है और कहा है काफ़ी चिंताजनक स्थिति है। ठीक है, कुछ डेटा भी है मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ कि नेपाल की जो आबादी है इस वक्त और अप्रैल 2011 और अप्रैल 2021 के बीच में ये नेपाल की आबादी में मात्र 27 लाख की बढ़ोतरी हुई है और ये कहा जा रहा है कि बहुत ही कम बढ़ोतरी हुई है। और अगर हम देखेंगे इसको कि जो ग्रोथ रेट है वो कितना है, तो पिछले एक दशक में 0.92% की वृद्धि हुई, मतलब एक परसेंट से भी कम ग्रोथ रेट वहाँ की नेपाल की देखने को मिल रही है। ठीक है, तो इसको लेकर चिंता बढ़ रही है। वहाँ नेपाल में प्रजनन जो दर है उसमें भी काफ़ी कमी आई है, प्रजनन दर में, तो इसकी वजह से चिंता व्यक्त की जा रही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये भी। उससे पहले आपको बताऊं कि अगर आप एग्जामिनेशंस की तैयारी कर रहे हैं नौकरियों की, और Current Affairs बहुत महत्वपूर्ण होता है, उसकी तैयारी आप कर सकते हैं Sarkari Job News के ऐप के ज़रिए। दो तरह के मेंबरशिप प्लान है, एक बेसिक मेंबरशिप प्लान और एक I S P C S membership plan है। तो उन सब के ज़रिए आपको Current Affairs की शानदार तैयारी होती है। अगले एक साल तक Current Affairs का पीडीएफ, टेस्ट, वीडियो और संबंधित एग्जामिनेशन के टेस्ट सीरीज भी मिल जाते हैं। देखिए ज़रूर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पूरा डिटेल में बताया गया है। और Sarkari Job News जो ऐप है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं गूगल प्ले से। ठीक है, एंड्रॉयड ऐप है, आप सर्च कीजिए Sarkari Job News या फिर Sanmay Prakash, आप वो ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन लेते हैं, किस पूर्वोत्तर राज्य यानी नॉर्थ ईस्ट स्टेट ने स्कूल ऑन व्हील्स सुविधा शुरू की है? आंसर होगा मणिपुर। मणिपुर राज्य ने ये शुरू किया है और ये न्यूज़ देख रहे हैं आप, Manipur introduce school on wheels programme. तो जो रिलीफ कैंप में जो बच्चे रह रहे हैं, आपको पता होगा मणिपुर में बहुत ही ख़राब हालत थी, थोड़ी सी बेहतर हुई लेकिन अभी भी कहिए कि ख़राबी हालत है। वहाँ पर जो तनाव है दो समुदायों के बीच में, उसकी वजह से तो बहुत सारे मतलब हज़ारों बच्चे वो रिलीफ कैंप में रह रहे हैं, तो उनकी पढ़ाई छूट रही थी, तो ये स्कीम लॉन्च की गई, ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया। ठीक है, मणिपुर कहाँ है? ये प्यारा भारत है और इधर ये नॉर्थ ईस्ट का हिस्सा है। ठीक है, इसी में ये वाला जो हिस्सा देख रहे हैं आप, ये है मणिपुर। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं एन बीरेन सिंह, राज्यपाल हैं अनुसुईया उइके, राजधानी है यहाँ की इम्फाल। ओके, तो ये है पड़ोसी राज्य की बात करेंगे तो इधर नागालैंड हो गया, इस तरफ मिजोरम हो गया और इधर वाला असम हो गया यहाँ पर। ठीक है, तो मणिपुर की राज्यपाल ने एक समारोह के दौरान 5 मई को स्कूल ऑन व्हील्स का उद्घाटन किया उन्होंने। जो तमाम जो शिविरों में रह रहे हैं बच्चे वो सब यहाँ पढ़ सकेंगे, यहीं पर इस बस को ही स्कूल टाइप का बना दिया गया है। ठीक है, तो ये वहाँ पर एक अच्छा कदम उठाया गया है सरकार के द्वारा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, पनामा के नए राष्ट्रपति कौन चुने गए हैं? पनामा एक देश है। आंसर होगा Jose Raul Mulino, Jose Raul Mulino. ठीक है, और ये न्यूज़ द हिंदू में देख रहे हैं। खास बात है कि लास्ट मिनट कैंडिडेट थे वो।
इससे पहले वो पनामा के सुरक्षा मंत्री थे। मुलिनो वो पूर्व राष्ट्रपति रिकार्डो मार्टिनेली उनके द्वारा उपराष्ट्रपति के पद के उम्मीदवार बनाए गए थे। हालांकि हुआ ये कि जो राष्ट्रपति थे इससे पहले जो चुनाव में राष्ट्रपति पद का चुनाव लड़ने वाले थे, उनका नाम था मार्टिनेली। तो चुनाव से पहले उनको मनी लॉन्ड्रिंग के लिए दोषी ठहरा दिया गया था अदालत के द्वारा और 10 साल की जेल की सज़ा हो गई थी। इसके बाद वो भागकर निकारागुआ के दूतावास में वहाँ पर उन्होंने राजनीतिक शरण ले ली थी और आखिरी समय में फिर जोस राउल मुलिनो, तो उन्होंने राष्ट्रपति मतलब उम्-, अपनी उम्मीदवारी पेश कर दी और ये आखिरकार जीत हासिल कर ली है इन्होंने इन्होंने ठीक है, नाम आपको ध्यान में रखना है, जोस राउल मोलिनो। अब एक बार पनामा देश की ओर भी देखते हैं, उसके बारे में जो वहाँ का ज्योग्राफी है उसको समझते हैं। तो सबसे पहले तो प्यारा भारत है अपना यहाँ, और उसके बाद चलेंगे हम लोग कहाँ पर, जो अमेरिकी कॉन्टिनेंट है नॉर्थ और साउथ उसकी ओर। तो इधर तो नॉर्थ अमेरिका हो गया और इधर साउथ अमेरिका हो गया, यही इसी के बीच में यानी ये मध्य अमेरिकी देश है, ये पनामा यहाँ पर देख रहे हैं आप रेड कलर में, ठीक है। इसकी राजधानी क्या है? पनामा सिटी है। नए राष्ट्रपति बन गए हैं जोस राउल मोलिनो, ठीक है। ये पनामा, यहाँ की आबादी तकरीबन तैंतालीस लाख के आसपास है। यहाँ की मुद्रा दो तरह की मुद्रा लीगल टेंडर है, एक तो खुद की मुद्रा है बालबोआ, क्या है बालबोआ, और दूसरा है यूएस डॉलर। इसके पड़ोसी देश की बात करेंगे तो इधर कोलंबिया हो गया और ये कोस्टा रिका हो गया, ठीक है। समुद्र और महासागर की बात करेंगे तो इधर ये कैरेबियन सी हो गया और इधर नॉर्थ अटलांटिक ओशन हो गया, ठीक है। और यहीं पर पनामा नहर भी है, मशहूर पनामा नहर कहाँ पर है? ये इस जगह पर है, यहाँ पर, ठीक है। पनामा नहर की बात कर ले हम, ये यहाँ पर है, इस जगह पर पनामा नहर है यहीं पर, ठीक है। और पनामा नहर गैटून झील से होकर गुजरती है। उन्नीस सौ तेरह में इसको बनाया गया था कृत्रिम झील के ज़रिए, ठीक है। तो अभी हालांकि ये पनामा नहर जो है वो सूखे की वजह से बहुत ही दिक्कत से जूझ रही है और ये, ये भी वजह है कि वहाँ पर यानी पनामा देश में जो आर्थिक स्थिति है वो भी डवाडोल हुई है अभी हाल के वक्त में, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। भारत ने संयुक्त राष्ट्र आतंकवाद निरोध ट्रस्ट फंड यानी CTTF में मई 2024 में कितनी रकम का योगदान दिया है, कितना फंड दिया है भारत ने? आंसर का 5 लाख यूएस डॉलर, 5 लाख यूएस डॉलर। और अभी के वर्तमान में जो रुपए की कीमत है, डॉलर की कीमत है, उसके मुताबिक लगभग ये 4.17 करोड़ रुपए के आसपास ये होता है, ठीक है। और ये न्यूज़ देख रहे हैं, इंडिया ने कंट्रीब्यूट किया है आतंकवाद विरोधी निरोध, आतंकवाद निरोध ट्रस्ट फंड में 5 लाख यूएस डॉलर का। ये जो फंड है ना, वो आतंकवाद के संकट के खिलाफ वैश्विक जो लड़ाई है उसके बहुपक्षीय यानी मल्टीलैटरल जो प्रयास हैं उसके समर्थन के तौर पर अपनी प्रतिबद्धता दिखाता है। ओके, तो संयुक्त राष्ट्र में भारत की अस्थायी प्रतिनिधि कौन है? वो है रुचिरा कंबोज है। तो इन्होंने 7 मई को ये राशि वो सौंप दी है उस ट्रस्ट फंड को। तो यहाँ पर आपके मन में सवाल होगा कि संयुक्त राष्ट्र आतंकवाद निरोध ट्रस्ट फंड यानी CTTF, अंग्रेजी में कहेंगे UN counter terrorism trust fund, ये आखिर है क्या और किससे रिलेटेड है? तो ये रिलेटेड है United Nations Office of Counter Terrorism यानी UNOCT, ये जो टेररिज्म है उसके खिलाफ अभियान चलाने के लिए जो ऑफिस है यूनाइटेड नेशंस का, उसका एक फंड है, ठीक है। और इसके जो अवर सचिव हैं वो हैं व्लादिमीर इवानोविच। तो उनको भारत की जो अस्थायी प्रतिनिधि हैं उन्होंने ये रकम सौंप दी है, ठीक है। तो ये एक इम्पॉर्टेंट बात है, भारत की ओर से जो आतंकवाद के खिलाफ जो अभियान दुनिया के चल रहा है यूनाइटेड नेशंस की ओर से, उसमें भारत की एक प्रतिबद्धता दिखाई दे रही है, हम फंड भी दे रहे हैं उसको। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व रेड क्रॉस दिवस कब मनाया जाता है? World red cross day, answer होगा 8 मई को। और इस बार की थीम क्या है? मैं खुशी के साथ देता हूं और जो खुशी मैं देता हूं वह एक इनाम है। अंग्रेजी में कहेंगे I give with joy and the joy I give is a reward. तो ये इस बार की थीम है इंटरनेशनल रेड क्रॉस डे। और ये जो दिवस है वो मनाया जाता है रेड क्रॉस की जो अंतर्राष्ट्रीय मतलब पूरी अंतर्राष्ट्रीय समिति है उसके संस्थापक जीन हेनरी डुनेंट उनके जन्मदिन के तौर पर, ठीक है। तो रेड क्रॉस एक वैश्विक मानवतावादी नेटवर्क है। इसका उद्देश्य है बिना किसी भेदभाव के मतलब जो पीड़ित पीड़ित लोग हैं उनको सहायता करना, उनको मदद पहुंचाना, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण बात। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, विश्व थैलेसीमिया दिवस कब मनाया जाता है? आंसर का इसका 8 मई को। और इस बार की थीम क्या है? जीवन को सशक्त बनाना, प्रगति को अपनाना, सभी के लिए न्याय संगत और सुलभ थैलेसीमिया उपचार। तो ये है इस बार की थीम, ठीक है। थैलेसीमिया बीमारी के बारे में कुछ लोग तो जानते होंगे, वो एक अनुवांशिक यानी जेनेटिक ब्लड डिजीज है उसमें क्या होता है तो मरीज के भीतर हीमोग्लोबिन ठीक से बन नहीं पाता, उसका निर्माण नहीं हो पाता है, उसकी वजह से जो मरीज है उसको बार बार खून चढ़ाना पड़ता है। तो ये भाई बहुत ही कष्टप्रद ये बीमारी होती है, अनुवांशिक बीमारी होती है ये। अगला क्वेश्चन लेते हैं, रविन्द्रनाथ टैगोर की जयंती कब मनाई जाती है? आंसर होगा सात मई को। ठीक है, सात मई अठारह सौ इकसठ को, 1861 को रविन्द्रनाथ टैगोर का जन्म हुआ था एक बंगाली परिवार में। भारत का जो राष्ट्रगान है जनगण मन, और बांग्लादेश का जो राष्ट्रगान है अमार सोनार बांग्ला, वो रविन्द्रनाथ टैगोर ने ही लिखा था। अगला क्वेश्चन लेते हैं, बी आर ओ यानी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, हिंदी में कहेंगे सीमा सड़क संगठन, उसका स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा सात मई को। ठीक है, आ, सीमा सड़क संगठन, उसका उद्देश्य यही है कि भारत की जो सीमाएं हैं वहाँ पर रोड की जो यानी बुनियादी जो ढांचा होना चाहिए उसको मजबूत किया जाए। ठीक है, और ये जो संगठन है वो रक्षा मंत्रालय यानी डिफेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत एक स्वायत्त वैधानिक निकाय है। ओके, तो ये था इंपॉर्टेंट Current Affairs आप सबके एग्जामिनेशन के लिए। अब मिलते हैं अगले वीडियो में। Okay, bye.